मैं तो मांग करूंगी कि इस बज़ेट का नाम बदलना चाहिए क्योंकि ये देश का बज़ेट नहीं ये सरकार बचाओ बज़ेट है जे देश का बज़ेट होता तो फिर देश में 28 राज़े हैं कितनी सारी यूनियन टेरिटरीज हैं सब मिला के तो ये तो 37 के करीब हो लेक से उसमें ज्यादा बज़ेट तो वो दो राजियों को मिला जिसकी लाठी के जिसके कंधे के सहारे में ये सरकार चर रहे हैं तो ये देश का बज़ेट नहीं से ये सरकार बज़ाओ बज़ेट था और सबसे बड़ी दुख की बात तो ये है कि बज़ेट में नैच्रूल कल और धर्म के नाम पर भी पाखपात किया गया है यह तो मैं पहली बारी देख रहे हूं बहुत अच्छी बत कि आपने धर्म एकस्तानों को बोध गया को राजगीर को जहां जहां आपने दिया बहुत अच्छी बात है लेकिन जिस श्रीद्रबार्श साथ पे पर रोज दो लाख लोग नकमस्तक होते हैं, उनको मुफ्त खाना मिलता है, सबसे बड़ा दुनिया भर देश भर के लोग वहाँ पे जाते हैं, और जहां पे सारा दिन सर्बत के भले की अर्दास होती हैं, उसका तो आपने नाम तक नहीं लिया, और फिर मैं नैच्छनल कमेल बादेता है, और तबाही मचाता है, तों पनजाब को आप यू भूल जाते हैं, जब पानी डैम में भर जाता है, तो आप डैम खोल देते हैं, और हमारा पंजाब ढूबा देते हैं, जब घगगर रिवर का लेवन ऊपर हो जाता है, तों चुप चुपी ते कर साथ के पंजाब के किसान पंजाब का सरकार को मैटर नहीं करता और हिरानी की बहुत सर जब बाड़ आती है तो पंजाब सफर करें जब पानी की कमी हो जाती है तो फिर कॉंग्रेस हो आमादमी हो भाजबा हो सारे कठे हो के शडियंत्र खेरे कि एस्वैल की नहर बनाईए ताकि पानी कम होता है तब तो हमारा पानी चुराना चाहते हैं जब पानी उनमें ज्यादा हो जाता है तो पंजाब को फ्लड कर देते हैं और सर आपको मैं यह भी बताना चाहती हूं तकरीबन सतर साल पहले इस सरकार ने कॉंग्रेस सरकार ने रिपेरियन प्रिंसिपल्स के खिल या उसको बंद किया जाए, या हमें उसका पैसा दिया जाए, यह मैं आप आपसे आज मांग करती हूँ. सर, दूसरा मैं यह भी आपसे मांग करती हूँ, कि Central Ground Water जो कह रहा है कि पंजाब के सारे blocks critical हो गए है, हमारे wells में पानी नीचे जा रहा है, आज की report तो यह भी है कि toxicity इतनी हाई है कि पीने लाइक नहीं है, तो यह सर, हम लोग को तो मदद करनी चाहिए और इस पूरे budget में मदद की बात दूर हमारा नाम तक नहीं ली गया, हमें डिमांड करती हूँ कि पंजाब को भी दिया जाए, दूसरी सर मैं किसानों पर आना चाहती हूँ, चार पिलर बोले थे, युवा, महिला, गरीब किसान, किसानों को तो मैं बोलना नहीं चाहती, जो कितने किसान अगरिकल्चरल ग्रोथ 4.7 थी, तो फिर पिछले सार 1.4 क्यों रहेगी जिनकी पॉलिसी इतनी अची है, हकीकत यह कि किसानों के ये दुश्मन हैं, किसानों के हमेती नहीं हैं, आज हरे एक तरह से महंग्याई की मार देखिए आज, जो आठ छे साल आठ साथ पहले 40 किलो का बीज का एक बैग होता था, वो आठ सा से बारा सो होता था, दो हजार हो गया, डी एपी तीन गुना बढ़ गई कीमत, पुटैश नो सो से सत्रा सो, जो लेबर का कॉस्ट होता था, वो भी तीन गुना हो गया, जो हर्वेस्टिंग के लिए होता था, वो भी तीन गुना हो जो मशीनिनी की रेंटल होती थी डीजल आपने 47 से 90 कर दिया तो वो आप सोच ले कहां तक सो जहां किसान को रिलीफ देनी थी उसमें रिलीफ किया दी मनरेगा में 0 इंक्रीज लोग सोच दे थी आप बढ़ाएंगे अमाउंट बढ़ाएंगे दिन बढ़ाएंगे 0 क्रॉप इंशॉरंस क्रीप को माईनस टूपएंटश पसेंट उसके अमाउंट में कटवती करी यूर्याप सबसडी में माईनस 7.4 की कटवती न्यूट्रियंट बेस सबसडी में माईनस 25 पसेंट कटवती गरीब कल्यान योजना का बजट 3.3 पसेंट घटा दिया किसान समार किसान निदी का 10% गठा दिया 18-22 तक जितने फार्मस कमर अंडर पिये फसल भीमा योजना या सब का 8-9% उनका कट गया और पंजाब की जो मैं बात करूं तब पंजाब की बेनफिशरी जो पीम किसान निदी में थे और आवास योजना 2018 से घटते ही जा रहे हैं सर तो मैं यह कहना चाहती हूं कि जो किसान देश का पेट भरता है किसान सबसे ज़्यादा जो योगदान पाता है यह 80 करोड रोगों को जिनको आप फ्री राशन देते हैं उस किसान के साब आप दुश्मनी क्यों दिखा रहे हैं मैं रुप्दील करती हूं सरकार को कि जो MSP Legal Guarantee स्वाम एक फार्मर फ्रेंडली क्रॉप इंशॉरंस कोई स्कीम आप लेकिया हैं जिससे किसानों का फैदा हो इंशॉरंस कंपनी का नहीं और जो किसान के जो इंप्लिमेंट्स हैं इन पे आप GST को घदम करिये ताकि किसानों का कुछ फैदा हो उनकी फल सबजियां बचे जिससे कि मैं कि आप मौनसून आ रहा है तमाटर के रेट कहां जले जाएंगा जिए आप इंप्लिमेंट्स में जीरो करें तो बहुत कुछ फैदा हो जाएगा साखीर में पंजाब की इंडस्ट्री साथ की स्टेटों को टैक्स इंसेंटर्स देके तबाह कर दिया हमारी इंडस्ट्र वह इस बजट में उन्हों नहीं किया वह बहुत देख रही थी कि इंडस्ट्री करें इसा दो मिनिट जो हमारी साइकल इंडस्ट्री है जो हमारी स्पोर्ट सेक्विप्मेंट इंडस्ट्री है मैं आपको बेंती करती हूं को इंसेंटिव इंटरनाशनल बॉर्डर पाकिस् सर मैं सिर्फ आपको यही कहना चाहूंगी यह कॉंग्रेस पार्टी और आम आदमी पार्टी ने पस्ति दस सालों में पंजाब के खजाने को लूट के तबा कर दिया है हमारा यहाँ पे इतना ज्यादा हमारा इतना ज्यादा करोड 3.4 लाक करोड का करजा है चोटे से राजे पे चड़ गया GSDP रेशो 49% हो गया है तो सर आप इनको सजा देने के लिए आप RDF रोक देते हैं हेल्थ मिशन का रोक देते हैं पर पंजाब के लोगों का क्या कसूर है मैं आपको बेंती करती हूँ जो हमारा पैसा है वो पैसा आप दीजिए आनेंप्लॉइमंट रेट ज जो राशन मिलता है गरीब बच्चियों के लिए लैक्टेटिंग मदर्स प्रेगनेंट मदर्स और बच्चों के लिए वह इनकी सरकार ने आम आदमी की जो सरकार वहां पे है वह वेर्का मिल्क फेट प्राइवेट अधारों से लेके प्राइवेट को देके सब स्टेंडर् करोणा का घपला हो रहा है को सर पैसे ना रोकिये इनको पीनलाइज करिये ताकि लोगों को उतना हक मिले और सब खीर में मैं यहीं करूंगे कि सबसे हायस पॉपिलेशन 32 परसेंट एसी पॉपिलेशन पंजाब में है सर सबसे बड़ा ग्रैनरी को योगदान पंजाब देत उसको रोक के उसकी रॉयल्टी हमें दीजे नहीं तो वो सारे फैसले रिवोक करके हमारा पानी पंजाब पे रखिए यह मैं आप सब इतनी करती हूं शुक्रिया